हिंदू पंचांग के अनुसार हर साल कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को अहोई अष्टमी का व्रत रखा जाता है। यह व्रत भी करवा चौथ की तरह कठिन माना जाता है। इस दिन सभी माताएँ अपनी संतान की लंबी आयु के लिए व्रत रखती हैं और रात को तारों को जल अर्पित करने के बाद अपना व्रत खोलती हैं। इस साल अहोई अष्टमी का व्रत बृहस्पतिवार 28 अक्टूबर 2021 के दिन रखा जाएगा। आज की इस वीडियो में हम आपको अहोई अष्टमी का महत्व, शुभ मुहूर्त व पूजा करने की विधि के बारे में बताएँगे। अहोई अष्टमी का महत्व। अहोई अष्टमी के दिन सभी माताएँ अहोई माता के साथ ही महादेव व माता पार्वती की भी पूजा अर्चना करती हैं। कई जगहों पर माता अहोई की चांदी की छोटी सी मूर्ति बनाकर उसकी पूजा की जाती है। इसके साथ ही पूजा के बाद महिलाएँ चांदी के बने दो मनकों को लाल रंग के धागे में बांधकर अपने गले में पहनती है। ये उन्हें दिवाली तक पहनना होता है। मान्यता है कि अहोई माता का व्रत रखने और उनकी श्रद्धा पूर्वक पूजा करने से संतान की आयु दीर्घ होती है और उसे निरोगी काया मिलती है। इतना ही नहीं, जिन महिलाओं को अभी तक संतान प्राप्ति का सुख नहीं मिला है, वह भी यदि इस दिन व्रत रखती हैं तो अहोई माता की कृपा से जल्द ही उनकी भी गोद भर जाती है। इसके अलावा जिन महिलाओं की संतान दीर्घायु नहीं हो रही है या फिर गर्भ में ही शिशु की मृत्यु हो जाती है, ऐसी महिलाओं को भी अहोई अष्टमी का व्रत जरूर रखना चाहिए। कहा जाता है कि ऐसा करने से अहोई माता के वरदान से शिशु स्वस्थ पैदा होता है और उसकी आयु भी दीर्घ होती है। अहोई अष्टमी का शुभ मुहूर्त। अहोई अष्टमी की तिथि की शुरुआत गुरुवार 28 अक्टूबर 2021 की दोपहर बारह बजकर इक्यावन मिनट से हो जाएगी और इसका समापन शुक्रवार 29 अक्टूबर 2021 की सुबह दो बजकर दस मिनट पर होगा। अहोई अष्टमी के दिन पूजा करने का शुभ समय 28 अक्टूबर 2021 की शाम छह बजकर चालीस मिनट से आठ बजकर पैंतीस मिनट तक रहेगा। इस दौरान सभी माताएँ अहोई माता की पूजा कर उनसे अपनी संतान की दीर्घायु की कामना कर सकती हैं। अहोई अष्टमी व्रत की पूजा विधि। एक, जो माताएँ अहोई अष्टमी के दिन व्रत रखने वाली होती हैं, उन्हें इस दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान कर स्वच्छ वस्त्र धारण करने चाहिए। दो, पूजा के लिए एक दीवार पर रोली से अहोई माता का चित्र बनाना चाहिए। आप चाहें तो बाजार में उपलब्ध चित्र को दीवार पर लगा सकती हैं। तीन, इसके बाद लकड़ी की एक चौकी को साफ कर उसमें गंगा जल छिड़कें।
और उस पर लाल कपड़ा बिछा दें। फिर चौकी पर अहोई माता के चित्र के बाईं ओर पानी का एक कलश रख दें। ध्यान रहे, रोली से इस कलश पर स्वास्तिक का चिन्ह बनाना व मौली बांधना न भूलें। चार, फिर अहोई माता के सम्मुख धूप दीप जलाएं व फल फूल मिठाई अर्पित करने चाहिए। पाँच, शाम के शुभ मुहूर्त पर हाथ मुंह धोकर अहोई माता की पूजा अर्चना करनी चाहिए। छः, फिर माता अहोई का ध्यान करते हुए उनके सम्मुख एक दीप जलाना चाहिए और माता से अपनी संतान की लंबी आयु और निरोगी जीवन के लिए प्रार्थना करनी चाहिए। सात, इसके बाद हाथ में सात अनाज के दाने रखकर अहोई अष्टमी के व्रत कथा पढ़नी या सुननी चाहिए और कथा पूरी होने के बाद अहोई माता की आरती गाकर माता को भोग लगाना चाहिए। आठ, अहोई माता की पूजा होने के बाद पानी से भरे कलश से चंद्रमा और तारों को अर्घ देना चाहिए, जिसके बाद ही माता अहोई का व्रत संपन्न हो जाता है और आप भी प्रसाद खाकर अपना व्रत खोल सकती हैं। तो दोस्तों, कैसा लगा आपको हमारा ये आज का वीडियो? अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं।